दोस्तो भारत और स्रिलंका की टीम के बीच तीन मैचों की T20 स्रीज, दो मैचों की वंडे स्रीज होगी तो ऐसे माई दोस्तो जानते हैं कि ये मैच कब कब होते हुए दिखाई देंगे इस दौरे पर भारत की कोचिंग कौन करता हुआ दिखाई देगा और दोस्तो ये सभी म match one day खेलने के लिए तोई दोस्तो जानते हैं इस दौरे का पूरा schedule जा दोस्तो इस दौरे से गौतम गंबीर भारत की coachingní करते होगे दिखाई देंगे और दोस्तो गौतम गंबीर के era के शुरुआत हो चुकी है अब दोस्तो बात कर ले भारत का पहला मैच कब होगा तो दोस्तो इस दोरे पर शिलंका के खिलाफ भारत का पहला मुकाबला 27 जुलाई को होतावा दिखाई देगा दोस्तो इस मैच की टाइमिंग सामके 7 बजे की रहेगी और दोस्तो ये मुकाबला पले-काले क्रिके श्टीडियम में खेला जाएगा जा दोस्तो सभी तीनो के तीनो T20 मुकाबले इसी मैदान पर होते वे दिखाई देंगे अब दोस्तो बात कर ले दूसरा T20 मैच कब होगा तो दोस्तो दूसरा T20 मुकाबला अगले ही दिन 28 जुलाई को होगा और दोस्तो इस मैچ की टैमिंग भी 7 बजे की रहेगी इसके बाद दोस्तों तीसरा और आखरी T20 मुकाबला 30 जुलाई को होगा और दोस्तों ये मुकाबला पलेकाले किके श्टेडियम में ही खेला जाएगा और इस मैچ की टैमिंग भी सामके वंडे मैच भी होंगे और दोस्तो पहला वंडे मैच 2 अगस्त को खेला जाएगा और दोस्तो इस मैच की टाइमिंग दोपहर के धाई बजे की रहेगी और दोस्तो ये मुकाबला कुलमबो के मदान पर खेला जाएगा और दोस्तो सभी T20 मुकाबले कुलंबो के मैदान पर ही होंगे इसके बाद दोस्तो दूसरा वंडे मुकाबला 4 अगस्त को होगा और इस मैच की टाइमिंग भी दोस्तो दोपहर के धाई बजे की रहेगी और ये मुकाबला भी कुलंबो में ही खिला जाएगा और दोस्तो इसके बाद तीसरा और आखरी वंडे मुकाबला और इस दौरे का आखरी मैच 7 अगस्त को होगा इस मैच की टाइमिंग भी दोपहर के धाई बजे की रहेगी और ये मुकाबला भी कुलंबो में खिला जाएगा और इस तरह दोस्तो भारत का श्रिलंका दोरा 7 अगस्त को खतम हो जाएगा अब दोस्तो बात कर लें इस दोरे के सभी मैच आप कहाँ पर देख पाएंगे तो तो दोस्तो इस दोरे के सभी मैच आप टीवी पर सोनी नेटवर्क पर देख पाएंगे इसके साथ-साथ दोस्तो ये मुकाबलें आपको फोन में SONY LIVApp पर आएंगे और दोस्तो ये मुकाबलें आप SONY LIV के साथ-साथ जो TV आप पर भी देख पाएंगे ऐसे मैं दोस्तो आपको क्या लगता है इस दोरे पर कौन सी टीम का पलड़ा भरी दिखाई देता है ऐसे में दोस्त आपको क्या लगता है इस दोरे पर भारत के टीम श्रीलंका को धूल चटा पाएगे की नहीं आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं